प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने varanasi में एक हज़ार सात सौ अस्सी करोड़ के प्रोजेक्ट्स के शिलान्यास और शुरुआत करके विकास के इनिशिएटिव्स की नींव रखी है। दो हज़ार चौदह से ही लोकसभा सीट से चुनाव जीतने के बाद प्रधानमंत्री मोदी ने varanasi के डेवलपमेंट पर स्पेशल ध्यान दिया है और varanasi के लोगों के लिए आसान जीवन और सुविधाओं में सुधार की तरफ कदम उठाया है। इस दिशा में आगे बढ़ने के लिए प्रधानमंत्री संपूर्णानंद संस्कृत यूनिवर्सिटी के मैदान में अट्ठाईस प्रोजेक्ट्स की शिलान्यास और शुरुआत करके आए हैं। इस वीडियो के एंड में मैं आपसे पांच एम सी क्यूज़ पूछूंगा। ये क्वेश्चंस एग्जाम पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं और इस वीडियो से ही रिलेटेड होंगे। इनके आंसर्स भी आपको इसी चैनल पर कम्युनिटी के माध्यम से थर्टीएथ मार्च को मिल जाएंगे। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। varanasi 2 पॉइंट ओ मतलब varanasi का पुनर्निर्माण दो हज़ार चौदह के बाद जब से प्रधानमंत्री मोदी यहाँ से सांसद बने हैं। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे रीसेंट है varanasi का रोपवे। ये एक तीन पॉइंट आठ किलोमीटर का रोपवे है जो देश का पहला अर्बन ट्रांसपोर्ट रोपवे होगा और varanasi के कैंटोनमेंट रेलवे स्टेशन और गुदौलिया चौक को जोड़ेगा। इस रोपवे की कैरिंग कैपेसिटी तीन हज़ार यात्रियों को हर घंटे एक दिशा में ले जाने की है, जिससे varanasi के टूरिस्ट, पिलग्रिम्स और रहने वाले लोगों के लिए आसानी होगी। डिज़ाइन के हिसाब से इस कॉरिडोर पर varanasi कैंटोनमेंट, विद्यापीठ, रथ यात्रा, गिरजाघर और गुदौलिया चौक पर पांच स्टेशन बनेंगे। इस प्रोजेक्ट पर लगभग छह सौ पैंतालीस करोड़ का खर्चा होगा और इसका विकास एक भारतीय फर्म विश्व समुद्र इंजीनियरिंग और उसके टेक्नोलॉजी पार्टनर बार्थोलेट स्विट्जरलैंड के द्वारा किया जा रहा है। वर्तमान में शहर के सबसे ज़्यादा भीड़ वाली जगहों में से एक से गुजरते हुए सफ़र में पीक आवर्स में साठ मिनट्स का समय लग जाता है, जिससे रोपवे का निर्माण होने के बाद लगभग सत्रह मिनट में पूरा किया जा सकेगा। इससे शहर के मौजूदा ट्रांसपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर पर दबाव कम होगा। दूसरे नंबर पर आता है varanasi कोलकाता एक्सप्रेसवे। छह सौ बीस किलोमीटर लंबे varanasi कोलकाता एक्सप्रेसवे पर पूरी पूरी पूर्वी भारत की कनेक्टिविटी को बढ़ाएगा और इसका खर्चा लगभग बाईस हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए है। ये access controlled expressway N H nineteen और varanasi रिंग रोड के जंक्शन से शुरू होता है, बिहार और झारखंड से गुजर के हावड़ा डिस्ट्रिक्ट के पास एन एच सिक्सटीन पर उतरता है। इस एक्सप्रेसवे का अलाइनमेंट एन एच नाइनटीन के साथ पैरेलल है और उत्तर प्रदेश के चंदौली, झारखंड के रांची और वेस्ट बंगाल के हावड़ा को जोड़ता है और यूपी में बाईस किलोमीटर, बिहार में एक सौ उनसठ किलोमीटर, झारखंड में एक सौ सत्तासी किलोमीटर और बंगाल में दो सौ बयालीस किलोमीटर का डिस्टेंस तय करता है। National Highways Authority of India N H A I ने अब तक हाइब्रिड एन्युनिटी मोड में यूपी और बिहार में दस पैकेजेस के लिए टेंडर्स इनवाइट किए हैं, जिनके दो साल में कंप्लीट करने की डेडलाइन है। इस सिक्स लेन एक्सप्रेसवे का निश्चित टारगेट है कि वह दो हज़ार छब्बीस दो हज़ार सत्ताईस के फाइनेंशियल ईयर तक पूरा हो जाए। ये यूनियन रोड ट्रांसपोर्ट और हाईवेज मिनिस्टर नितिन गडकरी ने नवंबर दो हज़ार बाईस में पार्लियामेंट में बताया था। Varanasi Aurangabad economic corridor. Varanasi से शुरू होने वाले दो सौ बासठ किलोमीटर लंबे इकोनॉमिक कॉरिडोर औरंगाबाद बिहार से गुजरता है और बिहार झारखंड बॉर्डर पर चोरदाहा में ख़त्म होता है। ये जी टी रोड का हिस्सा है और इसको धनबाद तक एक्सटेंड किया जाएगा।
लगभग पाँच हज़ार करोड़ रुपए के खर्च से एन एच ए आई ने चोरदाहा तक इस स्ट्रेच को दिसंबर दो हज़ार तेईस तक पूरा करने का टारगेट रखा है। तीसरे नंबर पर आता है काशी विश्वनाथ रेलवे स्टेशन का पुनरुद्धार योजना। भारतीय रेलवेज ने काशी रेलवे स्टेशन के महत्वपूर्ण सुधार के लिए टेंडर शुरू कर दिया है, जिसमें इंजीनियरिंग, प्रोक्योरमेंट और कंस्ट्रक्शन मोड का उपयोग किया जाएगा। इसे ई पी सी मोड भी कहा जाता है। इस योजना की लागत का अनुमान तीन सौ अट्ठाईस करोड़ है और निर्माण का समय तीस महीने। इसका उद्देश्य है एक आधुनिक रेलवे स्टेशन बनाना जो शहर की परंपराओं से जुड़ा हुआ होगा। पुनरुद्धार योजना में स्टेशन की कुछ सुविधाएं और साधनों को बेहतर उपयोग के लिए स्थानांतरित किया जाएगा। इसमें रेलवे ऑफिसेज को एकत्रित किया जाएगा और दो स्टेशन बिल्डिंग्स बनाए जाएंगे, एक दक्षिण पश्चिम और एक उत्तर पूर्व। ये दोनों तरफ ट्रैफिक फ्लो को बांटने के लिए और सर्कुलेशन को सुधारने के लिए है। इसमें छत के नीचे प्लेटफॉर्म्स, एक नया फुट ओवर ब्रिज, मौजूदा इंफ्रास्ट्रक्चर का सुधार और एक कॉन्कोर्स शामिल है जो लिफ्ट, एस्केलेटर और कनेक्टिंग कॉरिडोर से दक्षिण पश्चिम और उत्तर पूर्व स्टेशन बिल्डिंग्स के साथ जुड़ेगा। Kashi railway station Varanasi district में स्थित है। varanasi जंक्शन रेलवे स्टेशन से छह किलोमीटर पूर्व में, दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन रेलवे स्टेशन से ग्यारह किलोमीटर उत्तर पश्चिम में और लाल बहादुर शास्त्री एयरपोर्ट से छब्बीस किलोमीटर दक्षिण पूर्व में है। ये varanasi डिस्ट्रिक्ट के पूर्वी इलाकों को varanasi और दीनदयाल उपाध्याय रेलवे स्टेशन के बाद एक महत्वपूर्ण सेकेंडरी रेलवे स्टेशन के रूप में सेवा प्रदान करता है। और लास्टली आता है सिगरा स्पोर्ट्स स्टेडियम। युवा कार्यक्रम और खेल मंत्रालय ने खेलो इंडिया योजना के अंतर्गत varanasi के सिगरा स्टेडियम के विकास और आधुनिकीकरण के लिए अनुमति दी है, जिसकी अनुमानित लागत तीन सौ पंद्रह करोड़ है। ये स्टेडियम varanasi शहर के दिल में स्थित है, जिसकी कुल क्षेत्र चौंसठ हजार वर्ग मीटर है, मतलब लगभग सोलह एकड़। इस योजना को तीन चरण में लागू किया जा रहा है। इसके पहले चरण में एक अंतरराज्यीय स्पोर्ट्स प्रतियोगिता की जगह बनाने की शामिल है, जिसमें दो हज़ार ऑडियंस की कैपेसिटी के साथ एक Olympic project size swimming pool भी है। इसका दूसरा और तीसरा चरण, जिसके शिलान्यास रिसेंटली नरेंद्र मोदी ने किए हैं, उसमें विभिन्न इंडोर और आउटडोर स्टेडियम्स बनाए जाएंगे, जैसे कि टेबल टेनिस, बैडमिंटन। ये था varanasi two point O development project. अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। ऐसी और भी इंटरेस्टिंग और इम्पॉर्टेंट एनालिसिस देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और क्वेश्चंस जो मैं आपसे आप पूछने वाला हूँ इनके आंसर्स कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताना। सही जवाब आपको तीस मार्च को इसी चैनल के कम्युनिटी के माध्यम से मिल जाएंगे। चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। इस चैनल पर हम एग्जाम रिलेटेड काफ़ी सारे वीडियोस डालते हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। Thanks for watching, thank you, bye.